एक नॉन वेज की हब बना दिया इसे। सारे बांग्लादेशी अवैध यहाँ पर रह रहे हैं, नॉन वेज के ठेले, थड़ी, दुकानें लगा के बैठे हैं। जो आदमी रोड पे नॉन वेज बेच रहा है, अवशेष वहां फेंक रहा है, हाँ, और हमारे को गलती से वो देखना पड़ता है, हमारा धर्म भ्रष्ट होता है, उसकी गंध हमारे भीतर में जाती है। आप पूरे क्षेत्र में आर पार देख लो, मैं अगर झूठ कहता हूं सुबह शाम रोड पे 20-25 फीट का कब्जा करके पूरा नॉन वेज मार्केट बना दिया इन्होंने। कौन लोग हैं ये? लाइसेंस है कि नहीं है इनके पास में बनाने बेचने का? रोड पे बेचने का अधिकार किसने दिया इन्हें? इतना कानून तो हमें भी पता है साहब। तो ये इनको गलत फहमी है कि पांच साल जो इन्होंने मौज की है, ये मौज यहाँ होने देंगे। यहाँ मिठाई का डब्बा नहीं चलने वाला है या काम चलने वाला है। ये सोच रहे मैं मिठाई ले जाऊंगा काम बन जाएगा। ना, ना माला चाहिए ना मिठाई चाहिए, यहाँ काम चाहिए।
हवा महल से BJP के हिंदू फायर ब्रांड प्रत्याशी बाबा balmukund acharya महाराज हमारे साथ हैं। और देखिए, उन्होंने पहले ही दिन से, आज सूरज की पहली किरण निकली और उन्होंने पहले ही दिन से ये लिस्ट मंगा ली है अधिकारियों की और सुबह से अधिकारियों को तानना शुरू कर दिया है। अभी हम यहाँ मौजूद हैं, उनके साथ बात करेंगे। पहले तो आपको जीत के लिए बधाई और दूसरी बात यह कि मैं देख रहा हूँ सुबह से आपने लिस्ट निकाल ली और एक वीडियो वायरल हो रहा है आपका जबरदस्त तरीके से।
मुझे तो नहीं पता है आज किसने वीडियो क्या वायरल किया। मैं तो मेरा रोज का काम है जो करता आ रहा हूँ। पहले हवामहल विधानसभा के <clears throat> मतदाताओं का आशीर्वाद नहीं था, लेकिन उनका स्नेह था, तो मैं बीच में रहा हूँ इनके। और हमने जो समस्याएं माताओं बहनों से सुनी और ली, और जो पदयात्रा हमारे मतदाताओं के घर घर जाके की, उसमें समस्या हमने नोटेड की थी पहले से ही कि हम आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन आपके बीच में अब जनसेवक के रूप में आए तो समस्याओं का निवारण के लिए आपके साथ लड़ाई लड़ेंगे हम। और वह है, हमने कल हमें शाम को सर्टिफिकेट मिला, मिलते के साथ में हमने आज सुबह अपना काम शुरू किया। मैं उनमें से कभी भी नहीं हूं कि मैं माला और उद्घाटनों में और मिठाई के डब्बों में विश्वास करता हूं। ये दिमाग से सब निकाल दें। मेरा विश्वास काम में है। मुझे मतदान दिया है, माला के लिए नहीं दिया, मुझे मतदान दिया है काम के लिए। वो काम तभी संभव होगा जब हम करेंगे। तो हमारे समस्त यहाँ के पार्षदगण, भाजपा कार्यकर्ता, मंडल अध्यक्ष, सब पूरे सब लोग हम लोग काम में जुट गए सुबह से। और उस काम का नतीजा ये है कि हमारे इस विधानसभा में वर्ल्ड हेरिटेज का पैसा अरबों रुपया कहाँ गया, वो कहाँ लगा, उसका भी तो हिसाब लेना है अभी। दूसरा, यहाँ पर पांच साल से अधिकारी एक ही जगह बैठे, इधर उधर जाते नहीं है, फिक्स उनने सीट कर ली है अपनी। तो क्या कारण है कि वो सीट पे चिपके पड़े हैं, उसका क्या कारण है वो भी हमें पता करना पड़ेगा। तीसरी बात, आज मैंने जिन जिन अधिकारियों को फोन कर रहा हूं, एक अधिकारी कह रहा है उनसे बात करो, दूसरा कह रहा है उनसे बात करो, तीसरा कह रहा है उनसे बात करो। हमारी स्थिति ये हो गई है कि अधिकारियों से हम बार बार बात करते रहें, अधिकारी हमसे बात नहीं करना चाहता। आम पब्लिक की उन्होंने क्या गत की होगी पांच साल, ये सोचो आप।
तो अब तो गदा उठा लिया आपने,
दूसरी बात, इनको ये पता है मैं गदाधारी हूं और गलत करने दूंगा नहीं, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा।
लेकिन आपने जिस
आज, आज ये टिक देखें आप, इनमें से एक दो अधिकारी सुबह तो बात करे, उसके बाद बोले हम छुट्टी पर हैं। मतलब मेरे बात करने के बाद छुट्टी मना ली उन्होंने। तो अब तो मुझे अधिक, हाँ, ऑफिस में जाके ये भी देखना पड़ेगा कि अटेंडेंस उनकी लगी है और छुट्टी उन्होंने कर ली है तो तनख्वाह वो लेंगे कि नहीं लेंगे। ये भी चेक करना पड़ेगा कि सरकार का पहले कर्जे पे छोड़ गए अशोक गहलोत जी, दो नंबर कर्जा है पूरी दुनिया में, देश में हमारा, और अब हमारा कर्जा और बढ़ाएंगे, अधिकारी छुट्टी करके तनख्वाह भी ले रहे हैं तो, तो हमें तो ये सारा लिस्टेड करना पड़ेगा। यहाँ वर्ल्ड हेरिटेज का पैसा कहाँ गया, वो कहाँ लगाया इन्होंने, वो पूछना पड़ेगा। और जो दुर्दशा परकोटे की की है, एक नॉन वेज की हब बना दिया इसे। सारे बांग्लादेशी अवैध यहाँ पर रह रहे हैं, नॉन वेज के ठेले थड़ी दुकानें लगा के बैठे हैं। गोविंद देव जी, तारकेश्वर जी, कोई भी मंदिर जाने वाले को कुत्ता काट सकता है कहीं भी, सब्जी मंडी जाने वाली माता को कुत्ता कहीं भी काट सकता है। इस प्रकार से क्यों आदमी रोड पे नॉन वेज बेच रहा है, अवशेष वहां फेंक रहा है, हाँ, और हमारे को गलती से वो देखना पड़ता है, हमारा धर्म भ्रष्ट होता है, उसकी गंध हमारे भीतर में जाती है। आप पूरे क्षेत्र में आर पार देख लो, मैं अगर झूठ कहता हूं सुबह शाम रोड पे 20-25 फीट का कब्जा करके पूरा नॉन वेज मार्केट बना दिया इन्होंने। कौन लोग हैं ये? लाइसेंस है कि नहीं है इनके पास में बनाने बेचने का? रोड पे बेचने का अधिकार किसने दिया इन्हें? इतना कानून तो हमें भी पता है साहब कि रोड पे बेचने, खुलेआम बेच रहे हैं। तो इसलिए ये चीजें तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगी।
अधिकारियों से बात हुई इस बाबत?
देखिए, अधिकारी अभी तक तो छुट्टी मना रहे हैं, एक अधिकारी 3 घंटे बाद आए हैं, अभी आए हैं, ये क्या बहाना लाए वो भी पूछना पड़ेगा। तो ये इनको गलतफहमी है कि 5 साल जो इन्होंने मौज की है, ये मौज यहाँ होने देंगे। यहाँ मिठाई का डब्बा नहीं चलने वाला है या काम चलने वाला है। ये सोच रहे मैं मिठाई ले जाऊंगा काम बन जाएगा, ना ना माला चाहिए ना मिठाई चाहिए, यहाँ काम चाहिए। ये काम लाएंगे तो ठीक है, नहीं तो हमें समय पर गधा चलाना आता है साहब।
तो आपने आप तो आपने काम शुरू कर दिया, आज सुबह से तान दिया अधिकारियों,
काम शुरू कर दिया है, बाहर पूरा तैयार है और हम अब एक्शन में हैं। आप मौके पे देख सकते हैं हम जो करने वाले हैं।
नॉनवेज के ठेले, रेस्टोरेंट बंद होने वाले,
गलत गलत अवैध काम वो हटने वाले हैं। गलत अवैध काम जो लीगल है वो हमारा, हमारी कोई आपत्ति नहीं है, लाइसेंस है हमें कोई आपत्ति नहीं है। जो अनलीगल है वो बूचड़ खाना है, बूचड़ खाने के कब्जे हैं, कसाईयों के, कसाई मतलब विशेषकर एक दो आदमी है जो यहाँ हिस्ट्री शीटर है, कब्जेधारी हैं, उनके कब्जे हैं, वो सारे धीरे धीरे गदा चलेगी तो पता आएगा।
तो छोटी काशी जयपुर मुक्त होगा अब इससे।
छोटी काशी जिसका नाम है वह काशी ही रहेगी, उस काशी को यहां पर कराची नहीं बनने देंगे, ये ध्यान रहे।
अच्छा, जिस तरीके से आपने आपने मंदिरों को लेकर एक अभियान चलाया था, अब क्या लगता है, अब तो आप पावर में हैं,
आप तो खुद मेरे साथ पूरे उसमें रहे हैं, मैंने खोर में आपको अतिक्रमण बांग्लादेशियों के बताए हैं। अगर मीडिया साथ नहीं होती तो मुझे झूठा बताते। एक मंत्री ने तो बोला भी था ये बात, वो मंत्री जी हार गए, बात अलग है, ये उन्होंने बात बोली थी कि भाई ये खुद ही मंदिर तोड़ता है, खुद ही मूर्ति तोड़ता है और ये झूठ बोलता है या माहौल खराब करता है। अरे साहब, मौके पे मीडिया थी, मीडिया ने दिखाया सच्चाई की मंदिर तोड़ा है, मूर्ति खंडित की है, और तो और वहां पेशाब घर बनाया है, कचरे का, कचरे और गंदगी का ढेर बनाया है, और मंदिरों की जमीन पर, भूमि पर, मंदिर के ऊपर बालकोनी और कब्जा किया है। सिविल लाइन विधानसभा, आदर्श नगर विधानसभा, हवामहल विधानसभा, आज भी 200 कब्जे हैं जो फिर बताऊंगा आपको मैं।
तो अब गदा चलेगी इन सब पे?
गदा चलेगी, अवैध कामों पर गदा चलेगी, और जो अवैध बूचड़खाने चला रहे हैं उन पर गदा चलेगी।
तो जो पलायन का मुद्दा आपने उठाया था वो भी बड़ा है जयपुर में,
पलायन यहां लोगों को भय कर, भय डर से किया, थानों में रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई, बेचारे लोग इधर भटकते रहे, परेशान होते रहे, अंत में माता बहन दुखी होकर घर पे ताला लगा के चली गई।
तो अब क्या होगा?
वापस लाएंगे, वापस लाएंगे हमारे एक लाख सनातनी लोग तीन विधानसभाओं से पलायन किए, उनको वापस लाएंगे।
कोई रणनीति बनाई उसके लिए?
बिल्कुल योजना बनी है, आपको मौके पर नजर आएगी। आज का आपको पता था क्या क्या एक्शन होने वाला है, ऐसे आपको एक दिन पता चलेगा कि वापस घर प्रवेश होने वाला है।
तो ये थे बालमुकुंदाचार्य जी, इन्होंने कहा कि गदा चलना तय है और अब ये गदा कितना प्रभाव दिखाएगी ये देखना होगा।